नमस्कार मित्रों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। इसके पहले वाले वीडियो में हमने हिंदी भाषा और उसकी बोलियों को कवर करा था। आज हम सब अभ्यास प्रश्नों को कवर करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न है, भाषा का प्रारंभ होता है। तो भाषा का प्रारंभ कहाँ से होता है? ध्वनि से। भाषा का प्रारंभ ध्वनि से होता है। चलिए अपने दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। भाषा संस्कृत की किस धातु से निष्पन्न हुई है? तो भाषा संस्कृत की भास धातु से निष्पन्न हुई है। और भास धातु का क्या अर्थ होता है? बोलना। भास धातु का अर्थ होता है बोलना। हिंदी भाषा को संस्कृत जो है, हिंदी भाषा को जन्म देने वाली भाषा क्या बोला, किसे बोला जाता है? संस्कृत भाषा को। हिंदी भाषा को जन्म देने वाली भाषा संस्कृत भाषा मानी जाती है आपकी, ध्यान में रखिएगा। चलिए अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भाषा का प्रमुख अवयव है। तो भाषा का प्रमुख अवयव वर्ण, शब्द, पद, वाक्य। पहले वर्ण आता है, फिर वर्ण से आपका शब्द बनता है, शब्द से आप पद बनाएंगे, पद से वाक्य बनाएंगे। तो भाषा का प्रमुख अवयव वर्ण, शब्द, पद, वाक्य। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है। तो भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई ध्वनि। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई को ध्वनि कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है कि भाषा की कितनी बोलियां हैं? तो भाषा की कुल अट्ठारह बोलियां हैं। भाषा की कुल अट्ठारह बोलियां हैं। और हिंदी की उपभाषा कितनी है? तो हमारे हिंदी की हिंदी की कुल उप पांच उपभाषाएं, हिंदी में कुल पांच उपभाषाएं पाई जाती हैं। आपका पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी, फिर पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। पांच उपभाषाएं पाई जाती हैं आपकी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हिंदी अपनी किस बोली का मानक रूप है? तो हिंदी खड़ी बोली, हिंदी अपनी खड़ी बोली का मानक रूप है। हिंदी का मान, हिंदी खड़ी बोली का मानक रूप है। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में भाषाओं का साहित्यिक विकास का क्रम माना जाता है। तो साहित्यिक विकास का क्रम माना जाता है आपका संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। पहले संस्कृत, फिर पाली का विकास होता है, फिर प्राकृत का, फिर अपभ्रंश। साहित्यिक विकास का क्रम यही है आपका साहित्य, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? तो आपका पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, तो आपका ब्रज भाषा पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, जबकि आपका अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये तीनों ए बी सी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी तीनों ही आपका पूर्वी हिंदी की बोली है, जबकि आपका ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत, ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आता है। बाकी अवधी, बघेली और पूर्वी बोली के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक भाषा है? तो मेवाती, मारवाड़ी और बुंदेली, ये तीनों आपकी बोलियां हैं, ये तीनों बोलियां हैं। तो आपका बच जाता है पाली, ये आपका पाली बच जाता है। तो पाली आपकी एक भाषा है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने मैथिली में भी रचनाएं की? तो विद्यापति जी, विद्यापति जी ने मैथिली में भी रचनाएं की हैं। इनकी रचनाएं हमें भोजपुरी में भी प्राप्त होती हैं और मैथिली में भी प्राप्त होती हैं। चलिए आगे चलते हैं। महाराष्ट्र में किस भाषा का प्रयोग अधिक होता है? तो महाराष्ट्र में मराठी भाषा, मराठी भाषा का प्रयोग सबसे अधिक होता है महाराष्ट्र में। हिंदी भारत की कितनी भाषाओं की राजकीय भाषा है? तो सबसे पहले देखते हैं कि राजभाषा होता क्या है, राजभाषा किसे कहते हैं, राजभाषा या राजकीय भाषा आपका होता क्या है। तो हमारे संविधान द्वारा जो स्वीकार की जाने वाली भाषा होती है सरकारी कामकाज के लिए, सरकारी कामकाज के लिए जो भाषा स्वीकार की जाती है वही आपकी राजभाषा या राजकीय भाषा होती है। जबकि राष्ट्रभाषा क्या होता है, किसी देश की जो बहुसंख्यक जनसंख्या होती है उसके द्वारा जो भाषा चुनी जाती है वो राष्ट्रभाषा होती है। तो राष्ट्रभाषा और राजभाषा में बिल्कुल कंफ्यूज ना होइएगा। ये राजभाषा आपका जो संविधान द्वारा सरकारी कामकाज के लिए चुना जाता है वो आपका राजभाषा होता है। तो हिंदी भारत के कुल दस दस राज्यों में राजकीय भाषा के रूप में जाना जाता है, दस राज्य। तो इसे चलिए एक ट्रिक के माध्यम से समझते हैं। उमा दी गढ़खंड हार रही है, उमा दी गढ़खंड हार रही है। आपका उ से उत्तर प्रदेश, म से मध्य प्रदेश, आपका दी से दिल्ली हो जाएगा और ये गढ़ से छत्तीसगढ़ हो जाएगा और खंड से आपका दोनों खंड उत्तराखंड और झारखंड, उत्तराखंड और झारखंड, ख से हो जाएगा आपका खंड से उत्तराखंड और झारखंड। ये आपका हार से बिहार हो जाएगा, ये हार से बिहार हो जाएगा आपका। र से राजस्थान हो जाएगा, ही से हिमाचल प्रदेश और है से हरियाणा हो जाएगा आपका, है से हरियाणा हो जाएगा आपका। तो इस प्रकार आप याद कर सकते हैं एक ट्रिक के माध्यम से, उमा दी गढ़खंड हार रही हैं।
इस छोटे से ट्रिक के माध्यम से आप पूरे दस राज दस राज्यों का नाम याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा माना गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के अनुसार हिंदी को राजभाषा माना गया। अनुच्छेद तीन सौ बावन में आपका क्या है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में आपका राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन किया गया। राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में आपका राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता के कारण राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन का वर्णन आपका अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में किया गया, जबकि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर आपका समाप्त कर दिया गया है। कब समाप्त किया गया है? वर्ष दो हज़ार उन्नीस में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर आपका समाप्त कर दिया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हिंदी भाषा की लिपि है, तो लिपि क्या होता है आपका? लिखने का तरीका, लिखने के तरीके को लिपि कहा जाता है। हमारे हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी। देवनागरी हिंदी भाषा की लिपि है। और लिपि किसे कहा जाता है? लिखने के तरीके को लिपि कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हिंदी को मानक रूप प्रदान करने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया? तो किशोरी दास वाजपेयी जी ने। हिंदी को मानक रूप प्रदान करने का सर्वप्रथम प्रयास किशोरी दास वाजपेयी जी ने किया। हमारा अगला क्वेश्चन है, कन्नौजी हिंदी की किस भाषा की एक बोली है? तो आपका कन्नौजी किस भाषा में आता है? पश्चिमी हिंदी में। कन्नौजी पश्चिमी हिंदी की एक बोली है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बिहारी हिंदी की बोली है? तो बिहारी हिंदी की बोली आपका कौन है? बुंदेल, बुंदेली, मगही, हड़ौती, अवधी। तो आपका बिहारी हिंदी मगही है। M M B, Bhojpuri, Magahi, Maithili, Magahi, Maithili, Bhojpuri, M M B. तो ये मगही कौन कौन है? बिहारी हिंदी की बोली है आपकी। मगही बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी दिवस आप सबका कब मनाया जाता है? तो चौदह सितंबर, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान में हिंदी दिवस हिंदी राजभाषा के रूप में चुना गया। और चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को आपका उन्नीस सौ तिरपन, चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को आपका पहली बार राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया गया। पहली बार राष्ट्रीय हिंदी दिवस चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को मनाया गया। तो विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? आप सब कमेंट बॉक्स में बताएंगे। सात अप्रैल को क्या है आपका? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस। दो अक्टूबर गांधी जयंती मनाया जाता है आपका। छब्बीस नवंबर को आपका संविधान दिवस मनाया जाता है। तो सारे पॉइंट्स माइंड में क्लियर रखिएगा आप सब।
आपका हमारा अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए क्या प्रयुक्त किया? तो अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए हिंदवी का प्रयोग किया था, हिंदवी शब्द का प्रयोग किया था अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए। निम्न में से किसे आधुनिक आर्य भाषा नहीं माना जाता है? तो अपभ्रंश की जो भाषा है उसे आधुनिक आर्य भाषा नहीं माना जाता है, अपभ्रंश को आधुनिक आर्य भाषा नहीं माना जाता है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, पाली को भाषा कहा जाता है। तो पाली को कौन सी भाषा कहा जाता है? देश भाषा, देव भाषा, लोक भाषा, जन भाषा। तो पाली को देश भाषा कहा जाता है, देश भाषा। हमारा अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश के कितने भेद प्रचलित थे? तो अपभ्रंश के टोटल तीन भेद प्रचलित थे, तीन भेद थे अपभ्रंश के कुल। हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस भाषा की रचना में हुआ? तो हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम फारसी, फारसी भाषा की रचना में हुआ था हिंदी शब्द का प्रयोग। बहुत लोग संस्कृत से यहाँ पे कंफ्यूज होंगे, लेकिन कंफ्यूज ना होइएगा, फारसी सही आंसर इसका फारसी है। फारसी, फारसी भाषा की रचना में हुआ था हिंदी शब्द का सबसे पहला प्रयोग। हमारा अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास की रामचरितमानस, रामचरितमानस की साहित्यिक रचना जो है वह किस बोली की है? तो यह अवधी बोली की है, अवधी बोली की। लेकिन ध्यान रहे तुलसीदास जी ने ब्रज भाषा में भी रचनाएं की हैं। तुलसीदास जी की विनय पत्रिका, कवितावली, राम गीतावली, दोहावली, ये सारी रचनाएं तुलसीदास जी की आपको ब्रज भाषा में प्राप्त होती हैं। जबकि रामचरितमानस की भाषा क्या है? अवधी। तो तुलसीदास जी ने ब्रज भाषा में भी रचनाएं की हुई हैं, ये पॉइंट माइंड में याद रखिएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरों तक भली भांति प्रकट कर सकता है, यह कथन है। तो यह कथन हमारा कामता प्रसाद गुरु जी का है। कामता प्रसाद गुरु जी ने कहा था कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरों तक भली भांति प्रकार से प्रकट कर सकता है। देवनागरी किस भाषा की लिपि नहीं है? तो हमारी देवनागरी किस भाषा, हिंदी, नेपाली, मराठी, उर्दू, किस भाषा की लिपि नहीं है पूछा है, लिपि नहीं है तो उर्दू की लिपि नहीं है, जबकि हिंदी की, नेपाली की, मराठी की लिपि है देवनागरी, जबकि उर्दू की, हमारी जो उर्दू है उसकी लिपि नहीं है देवनागरी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हिंदी की उपभाषा नहीं है? तो हिंदी की उपभाषा, पांच उपभाषाएं आप सबको माइंड में याद ही होंगी, पश्चिमी, पूर्वी, पहाड़ी, ये तीनों आपकी हिंदी की उपभाषाएं हैं, जबकि ये दक्षिणी जो है ये सही आंसर है आपका कि हिंदी की उपभाषा दक्षिणी नहीं है।
दक्षिणी हिंदी की उपभाषा के अंतर्गत नहीं आता। हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्यकाल में काव्य भाषा के रूप में सर्वाधिक प्रचलित बोली थी। तो मध्यकाल में जो काव्य भाषा के रूप में सबसे अधिक प्रचलित बोली थी वो आपका ब्रजभाषा था। मध्यकाल में ब्रजभाषा सबसे अधिक प्रचलित बोली थी। मध्यकाल के कवि ब्रजभाषा का प्रयोग सबसे अधिक किए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसने कहा था कि शब्द की ज्योति ना जली होती तो विश्व अंधकार में होता? महर्षि दंडी। तो महर्षि दंडी जी ने आपका कहा था कि शब्द की ज्योति ना जली होती तो विश्व अंधकार में होता। यह महर्षि दंडी जी का कथन है। तो आप सभी हमारे प्रीमियम कोर्स से जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। आप सभी का धन्यवाद। अगले वीडियो तक के लिए स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।